पाली, इकतीस अगस्त। जिले में सोमवार को 580 सैंपल की जांच रिपोर्ट में से 90 कोरोना से संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है। अब तक कुल 4621 कोरोना पॉजिटिव में से तीन हजार सात सौ इकहत्तर लोग स्वस्थ हो चुके हैं। वर्तमान जिले में सात सौ अठानवे केस एक्टिव हैं। जिले में अब तक बावन व्यक्तियों की मृत्यु कोरोना वायरस से हो चुकी है। जिला कलेक्टर अंशदीप ने बताया कि सोमवार को 90 पॉजिटिव केस आए हैं, जिनमें पाली शहर में इकतीस, पाली ग्रामीण में तीन, रोहट उपखंड क्षेत्र में एक, सोजत में सत्रह, देसूरी में उन्नीस, रायपुर में दो, जैतारण में नौ, मारवाड़ जंक्शन में दो, बाली में एक, सुमेरपुर में तीन तथा रानी उपखंड क्षेत्र में दो सैंपल की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। सोमवार को रिकवरी के बाद तिहत्तर लोगों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है, जिसमें पाली शहर से सात, पाली ग्रामीण से एक, सोजत उपखंड क्षेत्र से अट्ठाईस, देसूरी से सात, रायपुर से तीन, जैतारण से दो, बाली से ग्यारह, सुमेरपुर से नौ एवं रानी क्षेत्र से पाँच व्यक्ति को रिकवरी के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। अब तक तीन हजार सात सौ इकहत्तर व्यक्तियों को रिकवरी के बाद अस्पताल से छुट्टी दी गई है। वर्तमान में सात सौ अठानवे एक्टिव केस है, जिनमें पाली शहर के एक सौ अट्ठासी, पाली ग्रामीण के सत्रह, रोहट के सोलह, सोजत एक सौ छियानवे, देसूरी के पचहत्तर, रायपुर के चवालीस, जैतारण के चौहत्तर, मारवाड़ जंक्शन के तैंतीस, बाली के तैंतालीस, सुमेरपुर के चौरासी एवं उपखंड क्षेत्र रानी से अट्ठाईस एक्टिव केस है। जिले में सोमवार को छह सौ बावन सैंपल लिए गए हैं, जिनमें पाली शहर के एक सौ तीस, पाली ग्रामीण के ग्यारह, रोहट से उनतालीस, सोजत से पैंसठ, देसूरी से इकतालीस, रायपुर से अड़तीस, जैतारण से इकतालीस, मारवाड़ जंक्शन से एक सौ पंद्रह, बाली से उनहत्तर, सुमेरपुर में छियालीस तथा रानी उपखंड क्षेत्र से सत्तावन सैंपल लिए गए हैं। उन्होंने बताया कि जिले में अब तक कुल तिरानवे हजार पाँच सौ बावन सैंपल लिए जा चुके हैं तथा छियासी हजार दो सौ अठहत्तर सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव है। वर्तमान में एक हजार सत्रह सैंपल की रिपोर्ट आना बाकी है। उन्होंने बताया कि पाली जिला अस्पताल में सत्तर, सोजत अस्पताल में नौ तथा विभिन्न कोविड केयर सेंटर में एक सौ तीस मरीज वर्तमान में भर्ती है। इसके साथ पाँच सौ चौंतीस मरीज होम आइसोलेट है।